प्यारे बच्चों नमस्कार। class 10th के जितने भी विद्यार्थी हैं, मैं आपको एक बार सूचित कर दूं, सूरदास तुलसीदास का चैप्टर Padyansh आधारित मैं पढ़ा चुका हूं और व्याख्या तो ऑलरेडी पूरे काव्य की है, सिलेबस लगभग पूरा हो चुका है। आज मैं Raskhan ke savaiye इन पर आधारित जो प्रश्नोत्तर हैं पूरी व्याख्या के साथ मैं आपको समझाऊंगा। तो समझिएगा कि मानुष हो तो वही रस खानी बसों ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, और जो पशु हो तो कहा बसु मेरो चरौनित नंद की धेनु मझारन। पाहन हो तो वही गिरी को जो धर्यो कर छत्र पुरंदर धारन, और जो खग हो तो बसेरो करो मिली कालिंदी कूल कदम्ब की डारन। देखिए, आ, पूरी व्याख्या, संदर्भ, प्रसंग, काव्य सौंदर्य सब मैं पढ़ा चुका हूं। दो दो तीन तीन बार वीडियोस अपलोड हैं, लेकिन ये पहली बार वीडियो अपलोड हो रहा है क्योंकि यूपी एमएसपी का जो न्यू सिलेबस है, न्यू पैटर्न है, उसमें अब आ, संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या, काव्य सौंदर्य नहीं लिखना है, बल्कि तीन प्रश्न आपको दिए जाएंगे, इनके उत्तर लिखने होंगे। तीन प्रश्न दो अंकों में, यानी कि छह प्रश्न, छह नंबर आपको यहां से मिलने वाले हैं। और यहाँ पे पूरा अर्थ मैं बता देता हूं आपको कि मानुष रसखान जी कहते हैं कि अगर मनुष्य में, मनुष्य योनि में जन्म लूं, अगर मैं मनुष्य हो जाऊं, तो रसखान की यही अभिलाषा है कि उसी ब्रज और गोकुल के गांव में ग्वालाओं के मध्य में, ग्वालों के मध्य में मैं जन्म लूं। और कहते हैं कि हे परमपिता परमेश्वर, अगर मैं पशु योनि में जन्म लूं, अगर मैं पशु हो जाऊं, तो कहां बस मेरो, तो मेरा कोई वश नहीं रहेगा, परंतु मेरी यही अभिलाषा रहेगी कि चरों नित नंद की धेनु मंझारन। मंझारन का मतलब होता मध्य में, धेनु माने गायों, गायों के मध्य में नंद बाबा की नित्य प्रति मैं चरूं, मेरी यही इच्छा रहेगी। अगर मैं पाहन बनूं, अगले जन्म में अगर मैं पत्थर बनूं, तो वही गिरि, उसी गिरि, गिरि माने पर्वत, उसी पर्वत का पत्थर बनूं जो धर्यो, जो धारण किया था, कर माने हाथ में, छत्र की तरह, पुरंदर माने श्री, क्या हुआ नाम उसका, इंद्र को धारण माने धरने के लिए, अर्थात इंद्र के गर्व को चूर करने के लिए जो धारण किया था श्री कृष्ण ने अपने हाथ में, मैं उस आ, गोवर्धन पर्वत का पत्थर बनूं, ये हमारी अभिलाषा है। और अगर मैं खग हो जाऊं, अगर मैं पक्षी हो जाऊं, तो बसेरो करूं, तो हमारी यह इच्छा है कि मैं हमेशा निवास करूं कहाँ, कालिंदी अर्थात यमुना के किनारे कदम्ब की डालों पर। तो अब अगर आपको देखो इसकी पीडीएफ चाहिए और सूरदास की पीडीएफ चाहिए, तुलसीदास की पीडीएफ चाहिए, तो क्रम संख्या 35 पे आप देख लेंगे तो रसखान की मिल जाएगी, क्रम संख्या 34 पे तुलसीदास की मिल जाएगी, और क्रम संख्या 1 2 3 4 देखेंगे तो सूरदास की मिल जाएगी। ठीक है, 1 से 10 तक देखें सूरदास की मिल जाएगी। अगर <clears throat> आपको पहली लिंक जो है वो क्लिक करनी है, अगर आप वो क्लिक करते हैं तो पीडीएफ पाएंगे, वरना नहीं।
तो अब यहाँ पर प्रश्न आपके बनेंगे, कुल मिला के तीन ही आएंगे, लेकिन यहाँ मैंने जितने प्रश्न बनने के को हैं मैं सब लेके आया हूँ। उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए, तो आप लिखेंगे श्री कृष्ण के अनन्य भक्त कविवर रसखान ब्रज के प्राकृतिक सौंदर्य पर मुग्ध थे। ये दुनिया का बवाल आप नहीं लिखेंगे। प्रस्तुत पद हमारी पाठ्य पुस्तक या प्रस्तुत सवैया, सवैया लिख देंगे, हमारी पाठ्य पुस्तक में संग्रहित Raskhan ke savaiye से लिया गया है। इसमें कवि का ब्रजभूमि के प्रति अनुराग यानी प्रेम व्यक्त हुआ है। और रेखांकित अंश की व्याख्या, कवि भगवान से कामना करता है कि हे प्रभु, यदि अगले जन्म में मैं मनुष्य बनूं। देखो 2023 की ये लाइव क्लासेस हैं, ठीक है, नया वीडियो है या नहीं पुराना है, नया 2023 का सिलेबस है तो नया ही वीडियो बनेगा ना, तो आप लोग इसको शेयर कर दो। कहते हैं कि अगर मैं अगले जन्म में मनुष्य बनूं तो ब्रज में मेरा जन्म हो, यानी अगले जन्म में मनुष्य बनूं तो ब्रज हुआ है मतलब नहीं, यहां पे थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, तो ब्रज में, में मेरा जन्म हो। मैं अगर गोकुल के गांवों के ग्वालों के मध्य निवास करूं, परंतु मनुष्य योनि में ही मेरा जन्म हो, यह मेरे वश की बात नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे ऊपर आप देखेंगे जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो, यानी मेरा बस नहीं है। ठीक है, चलो तो पूरी व्याख्या हमने ऊपर की बता दी, पूरी व्याख्या आपको याद होनी चाहिए। ये रेखांकित अंश की व्याख्या अटपटी है पुस्तकों में, ठीक है, तो इसलिए आप उसी ध्यान दीजिए। इन पंक्तियों में किस अलंकार का प्रयोग किया गया है? अनुप्रास अलंकार। किताबों के चक्कर में पढ़ोगे तो मात्र तीन-तीन ही प्रश्न दिए हैं, और जबकि प्रश्न कई प्रकार से बन सकते हैं, क्योंकि नवीन किताबें अभी जो प्रकाशित हो रही हैं उसमें अभी बहुत ज़्यादा सुधार नहीं हो रहा, जल्दबाजी में प्रकाशित हुई हैं, कुछ जो क्वेश्चन बैंक हैं वो भी जल्दबाजी में प्रकाशित हुए हैं, तो बहुत अच्छा नहीं रिस्पांस है, लेकिन हम आपको पूरा पूरा अच्छा रिस्पांस देंगे, आ, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। इन पंक्तियों में किस अलंकार का प्रयोग है? तो अनुप्रास अलंकार का प्रयोग है। कैसे? कैसे? यहां अनुप्रास अलंकार कहां से है आप बताएंगे? हम्म, कालिंदी कूल कदम्ब में अनुप्रास अलंकार है। समझ में आया? फिर देखिएगा, नंद बाबा की गायों के मध्य चरने का कौन इच्छुक है? रसखान। यदि पक्षी योनि में जन्म हो तो रसखान की क्या अभिलाषा रहेगी? यमुना के किनारे कदम्ब की डाल पर, डाल है, डाल पर निवास करने की कोई अभिलाषा की, की ही अभिलाषा रहेगी। ठीक है, की ही अभिलाषा रहेगी। कवि किस पर्वत का पत्थर बनना चाहता है? गोवर्धन, गोवर्धन पर्वत का, जिसे श्रीकृष्ण ने इंद्र का गर्व चूर करने के लिए उठा लिया था, उस गोवर्धन पर्वत का पत्थर बनना चाहेगा। ठीक, अगला देखिए। धूरी भरे अति शोभित श्याम जू तैसी बनी सिर सुंदर चोटी।
और खेलत खात फिरे अंगना, पग पैजनी बाजत पीरी कछोटी। वा छवि को रस खानी बिलोकति वारत काम कला निज कोटी। और काग के भाग बड़े सजनी हरि हाथ सो ले गयो माखन रोटी। कहते हैं कि धूल से लथपथ श्री कृष्ण जी जो हैं वो बहुत ही शोभायमान हो रहे हैं और उसी प्रकार सुंदर सुंदर उनकी चोटी बनी हुई है। खेलते हुए खाते हुए अंगना में घूम रहे हैं, टहल रहे हैं और उनके पग आने पैरों में पैंजनियां बज रही हैं और पीली कछोटी अर्थात पीची पीली लंगोटी धारण किए हुए हैं जो ज़्यादा शोभायमान हो रही है। उस छवि को रसखान श्री रसखान बिलोकत अर्थात रसखान उस छवि उस सौंदर्य को देखते हैं और वारत काम कला निज कोटि, कामदेव अपनी करोड़ों कलाओं को न्यौछ कामदेव की करोड़ों कलाओं को न्यौछावर कर देते हैं उस सौंदर्य पर। कहते हैं कि काग के भाग अर्थात कौए के भाग्य बड़े सजनी बहुत ही सुंदर हैं, बहुत बहुत भाग्यशाली है कौआ की हरी हाथ अर्थात श्री कृष्ण के हाथ से माखन मा, माखन रोटी ले गया श्री कृष्ण के हाथ से। तो मधुर ध्वनि कहाँ से आ रही है? श्री कृष्ण के चलने फिरने के कारण उनके पैरों में पहनी हुई पैंजनियों से मधुर ध्वनि आ रही है। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। गोपी कहती है कि उस कौवे के भाग्य की कहाँ तक सराहना करें जो श्री कृष्ण के हाथ से मक्खन और रोटी छीन ले गया। गोपी के कथन का आशय है कि इस कौवे से बढ़कर सौभाग्यशाली कौन हो सकता है जिसे श्री कृष्ण की जूठन खाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ हो। इन पंक्तियों में किस भाषा का प्रयोग है? तो सरस सरल मधुर ब्रजभाषा का प्रयोग है। कौन आंगन में खेलते हुए और कह खाते हुए खेलते हुए खाते हुए घूम रहा है? तो श्री कृष्ण घूम रहे हैं, ठीक है। ये सब सुधार कर आपको पीडीएफ मिल जाएगी, मैं जो पीडीएफ दूंगा वो सुधरी हुई मिलेगी। श्री कृष्ण घूम रहे हैं, खेल रहे हैं। कभी श्री कृष्ण की सुंदरता को देखकर किसकी करोड़ों कलाओं को न्यौछावर कर रहा है? कामदेव की। इन पंक्तियों में किस छंद का प्रयोग है? तो सवैया छंद का। इन पंक्तियों में किस भाषा का प्रयोग है? तो सरस ब्रज भाषा का। अब अंतिम पद्यांश देखिए कि मोर पखा सिर ऊपर राखी हो गुंज की माल गरे पहिरोंगी। यहाँ केवल मोस्ट इंपॉर्टेंट दिए जा रहे हैं जो आने वाले हैं। मोर पखा सिर ऊपर राखी हो गुंज की माल गरे पहिरोंगी। और ओढ़ी पीतम्बर ले लकुटी, हाँ जी ओढ़ी पीतम्बर ले लकुटी, बन गोधन ग्वारन संग फिरोंगी। भाव तो मोहि मेरो रस खानी सो तेरे कहे सब स्वांग करोंगी। और या मुरली मुरली धर की अधरान धरी अधरान धरोंगी। या मुरली मुरली धर की अधरान धरी अधरान धरोंगी।
मोर का पंख सिर के ऊपर रखूंगी, गुंज अर्थात वैजयंती की माला गले में पहनूंगी, ओढ़ पीतांबर भी ओढ़ूंगी, हाथ में लाठी ले लूंगी, वन और गोधन ग्वारन अर्थात गौओं और ग्वालाओं के साथ में जंगल जंगल उन्हीं के साथ में फिरूंगी अर्थात घूमूंगी, क्योंकि मुझे श्री कृष्ण बहुत अच्छा लगता है, इसलिए तेरे कहने से मैं सारे स्वांग सारे नाटक करूंगी, लेकिन ये जो मुरली अर्थात ये जो बांसुरी है किसकी, मुरलीधर कृष्ण कन्हैया की, अधरान माने होठों पर रखी हुई, अधरा न धरूंगी, ओठों पर नहीं रखूंगी। तो यहां पर यमक अलंकार है, अगर उस प्रकार अधरान अधरान की बात करोगे तो यमक अलंकार है। और मुरली मुरली धर की, ठीक है, मामा की आवृत्ति अनुप्रास अलंकार है। तो गोपी अपने होठों पर क्या रखने से मना करती है? बांसुरी रखने से श्री कृष्ण की। रेखांकित अंश की व्याख्या पूरी ही कर दी। गोपी कहती है कि ठीक है, मैं मोर के पंखों का मुकुट भी सिर पर रख लूंगी, गले में गुंजाओं की माला भी पहन लूंगी, लेकिन श्री कृष्ण के होठों पर रखी हुई ये सौत रूपी जो मुरली है वो मैं अपने होठों पे नहीं रखूंगी। इन पंक्तियों में छंद सवैया है और इन पंक्तियों में भाषा सरस मधुर ब्रज भाषा है। और अंतिम पंक्तियों में कौन सा अलंकार है, तो यमक अलंकार है। अभी हमने बताया आपको अधरान और अधरान में यमक अलंकार है। तो डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक आपको मिलेगी जहां से ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर पाएंगे। ये पीडीएफ आप डाउनलोड करके नोट्स बना लीजिए, चाहे तो आप वीडियो से नोट्स बना लें, अगर नहीं डाउनलोड कर पा रहे हैं तो वीडियो देख के ही सारे नोट्स क्वेश्चंस बना लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं कल फिर मिलता हूं अगले चैप्टर के साथ। अगला चैप्टर बिहारी का होगा।